Hello friends, welcome back to E education channel. Friends, आज हम जो वैकेंसी डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें एक तरह का कहा जाए बम्पर वैकेंसी तो कम नहीं होगा, क्योंकि 5000 के आसपास वैकेंसी है। आज हम वैकेंसी कांस्टेबल का डिस्कस करेंगे, बट अगर आपको किसी और प्रोफाइल में जॉब चाहिए, चाहे कॉमर्स के लिए अकाउंटेंट का जॉब चाहिए या मेडिकल स्टाफ के लिए जॉब चाहिए या इंजीनियरिंग या आईटीआई होल्डर या किसी और स्ट्रीम से रिलेटेड किसी और प्रोफाइल की जॉब चाहिए तो आप हमें लिख सकते हैं। मैं उस प्रोफाइल से रिलेटेड वैकेंसी ढूंढ के आपको दूंगा, और नहीं तो आप प्लेलिस्ट विजिट कीजिए E education चैनल का, जहां की बहुत सारी जो है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की जॉब का अपडेट आपको मिलेगा, राइट। सो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 4790 कांस्टेबल के रिक्रूटमेंट के बारे में, जो कि उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा, उड़ीसा स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा रिलीज किया गया है, राइट। जिसमें कि 12th पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे मिनिमम, वैसे ग्रेजुएट भी अप्लाई कर पाएंगे। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर पाएंगे। हम इसमें देखेंगे फ्रेंड्स एग्जामिनेशन पैटर्न क्या है, फिजिकल स्टैंडर्ड क्या होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट क्या होगा एंड सिलेबस क्या होगा, most important, right. So discuss करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप नए हो E education चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलता रहे। So let's start it friends. अगर आपको रीडिंग मटेरियल या कुछ और चीज़ों का हेल्प चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। सो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये जो है Orissa state selection board Orissa police Cuttack के द्वारा ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। आज मतलब 30 दिसंबर से फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। 21 जनवरी तक आप फॉर्म फिल कर पाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म फिल होगा सिर्फ, बट एग्जाम जो है एक तरह का OMR seat पे होगा, right. So the website is odishapolice.gov.in या opssb.nic.in। Number of vacancy is 4790। Constable के लिए 35 डिस्ट्रिक्ट में, इस डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। अंगूर में 167, 160, 187, इसी तरह जो है टोटल 35 डिस्ट्रिक्ट में वैकेंसी रिलीज किया गया है। एंड उसके हिसाब से यहाँ पे रिजर्वेशन भी है, जनरल के लिए कितनी वैकेंसी है, SEBC के लिए कितनी है, ST SC के लिए कितनी है, ST के लिए कितनी है, तो और मेल फीमेल के लिए कितनी है, ये यहाँ पे मेंशन किया गया है, राइट फ्रेंड्स। सो इसको जब बताऊंगा इसको कैसे आपको देखना है, राइट। पहले हम इसमें देख लेते हैं eligibility criteria, examination pattern. Okay, so SC ST को 5 ईयर एज रिलैक्सेशन मिलेगा। सैलरी स्ट्रक्चर की बात करें तो 21,700 से लेके 69,100 तक salary structure plus other allowances आपको मिलेंगे। ये परमानेंट जॉब है फ्रेंड्स। 18 मिनिमम एज होना चाहिए, मैक्सिमम 23 होना चाहिए और इसमें एज रिलैक्सेशन मिलेगा जो रिजर्वेशन में आते हैं, right friends. So now examination pattern की बात करें, education qualification 12th pass candidate होना चाहिए, राइट, या इक्विवेलेंट कोई भी 12th के इक्विवेलेंट कोई भी कोर्स होना चाहिए। उसके बाद ये जो है conducted, ये जो एग्जाम है conducted higher secondary education Odisha या फिर एनी अदर रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड। अगर उड़ीसा बोर्ड से आपने किया है तो फाइन, अगर सेंट्रल बोर्ड से CBSE या ISC ICI like ICIC right, या फिर अदर स्टेट बोर्ड से किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन कैंडिडेट होना चाहिए, गुड मॉरल कैरेक्टर होना चाहिए, राइट, ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और यहाँ पे देखिए हाईलाइट किया गया है, so must be able to speak, read, write and Odia, read write and Odia. तो आप लिखना, पढ़ना और बोलना आपको उड़िया में आना चाहिए। यहाँ पे आपका एलिमिनेशन हो जाता है। अदर स्टेट के कैंडिडेट जिन्होंने उड़ीसा नहीं पढ़ा है, उड़िया लैंग्वेज नहीं पढ़ा है, बहुत सारे अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं जो कि उड़िया एज ए सब्जेक्ट उन्होंने पढ़ाई की है। सो जिन्होंने पढ़ाई की है वो इसमें एलिजिबल हैं, जो नहीं पढ़ाई किए हैं वो एलिजिबल नहीं हैं, राइट। अदर स्टेट के कैंडिडेट अगर उड़िया लैंग्वेज आपने पढ़ाई की है स्कूल में या कॉलेज में या इस तरह का सर्टिफिकेशन है आपके पास तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज उड़ीसा के कैंडिडेट ही सिर्फ अप्लाई कर पाएंगे, वो भी तब जब उड़ीसा का सर्टिफिकेट मतलब एग्जाम का पेपर होना चाहिए, लाइक you know marksheet में होना चाहिए, राइट। ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे फीस कोई नहीं है, जीरो फी है। एग्जामिनेशन OMR sheet पे रिटन एग्जामिनेशन होगा, पेपर 1 100 मार्क्स का होगा, 120 नंबर के, 120 2 घंटे में 100 नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। Physical standard test, driving test optional है एंड मेडिकल टेस्ट होगा, राइट। Now यहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं है। 100 मार्क्स का रिटन एग्जामिनेशन में उड़िया लैंग्वेज पूछा जाएगा, English language, arithmetic, general knowledge, situational awareness, logical reasoning, basic computer knowledge, ये सारे कुछ आपसे पूछे जाएंगे, right. So examination shall be in English except Odia language के अलावा सारा पेपर जो है इंग्लिश में होगा। Written examination candidate not appearing for the written shall be disqualified. तो ऑब्वियसली अगर आप एग्जाम ही नहीं दोगे तो डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। नेक्स्ट फिजिकल, यहाँ पे देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, हाइट की बात हो रही है तो यहाँ पे मैन के लिए 168 सेंटीमीटर 55 kg और चेस्ट 79 84 रखा गया, 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन। अगर आपका 80 है नॉर्मल तो आपका 85 होना चाहिए, मतलब 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन दिया है जब आप सांस लेते हो तो। वीमेन के लिए 158 47.5 ये वेट दिया गया है और ये हाइट दिया गया है। SC ST के लिए यहाँ पे मैन और फीमेल के लिए दिया गया है, right. Now physical standard test हो गया। नाउ अगर आप बात करें यहाँ पे इफिशियंसी टेस्ट, तो आपको रनिंग करना है मैन के लिए 1.6 किलोमीटर, राइट, 6.5 मिनट में, और वीमेन के लिए 1.6 किलोमीटर 8.5 मिनट में, ओके। तो मैन के लिए यहाँ पे देखिए बोर्ड जंप जो है 3.66 मीटर का 3 अटेम्प्ट में करना है। वीमेन के लिए 2.75 मीटर का 3 अटेम्प्ट में आपको ये जंप करना है। ये फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट है। ड्राइविंग टेस्ट होगा 5 मार्क्स का, ओके। सो ये ऑप्शनल रहेगा, सभी के लिए नहीं रहेगा। मेडिकल एग्जामिनेशन रिटर्न के बाद ये सब डिसाइड किया जाएगा।
जैसे विजन टेस्ट होगा, आई टेस्ट होगा, ब्लाइंडनेस टेस्ट होगा, ये सारे जो है मेडिकल टेस्ट होंगे। उसके बाद एनसीसी में जिसके पास सी ग्रेड का सर्टिफिकेट है 2 नंबर, बी ग्रेड के सर्टिफिकेट है तो 1 नंबर मिलेंगे, राइट। सो ये है details, help desk number, contact number है, ईमेल आईडी है, ये सारा कुछ यहाँ पे दिया गया है, राइट फ्रेंड्स। सो कोई भी डाउट होगा तो आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं या फिर यहाँ पे भी आप बात कर सकते हैं, right friends. So good luck for your recruitment process, right. कोई भी हेल्प चाहिए, रीडिंग मटेरियल या कुछ और जॉब से रिलेटेड, पढ़ाई से रिलेटेड, तो आप मुझसे पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट मिलता रहे। Thank you friends, मिलते हैं नए वैकेंसी के साथ। Thank you.